करें स्टार्ट। राम राम जी सारे दर्शकों ने, मैं दीप सिंह, आप सबका स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल बोल गाबरू बोल। नाम देसी भाई, काम देसी और अपना चैनल भी देसी और अपनी बोली देसी। तो भाई इस टाइम आप बड़ौदा मारे हाँ, ये भी आड़े भाई युवा अध्यक्ष congress party के sachin kundu भाई आ रहे हैं। ये बेरन के बात और ये भाई युवा भी बुजुर्ग सारे इसी के बेरन के बात बड़ौदा ओट सीट हो रही है। ये भी आड़े सारे नेता आने लग रहे हैं। तो भाई sachin kundu युवा अध्यक्ष congress party था भाई, इन तक बात पूछा गया इसी के बात हो रही है, ये आड़ा आना पड़ रहा है। तो सबसे पहले जी इनका स्वागत करते हैं। सर नमस्कार,
नमस्कार जी, बहुत बढ़िया।
कैसे हो जी आप? युवा अध्यक्ष congress के और बड़ौदा में क्यों आ रहे हो जी आप?
देखिए, ये सवाल तो आज सबको पता है कि प्रदेश का बड़ा महत्वपूर्ण उपचुनाव है
हाँ जी।
और उसी के लिए पूरी तमाम पार्टियां आप अपने उम्मीदवारों के लिए चुनाव में लगी हुई है।
तो सर एक सवाल है, मतलब एक तरफ आपका कैंडिडेट इंदुराज उर्फ बालू, जिसको अब बालू के नाम से ज़्यादा जाना जा रहा है, दूसरी तरफ है पहलवान योगेश्वर दत्त पहलवान, और तो एक गांव में एक चर्चा हो रही है, मतलब पहलवान जीतेगा या भालू जीतेगा, वो काम तो नहीं हो जाए भालू के आते ही पूरा जंगल खाली हो जाए।
निश्चित तौर पर देखिए, ये कोई आम साधारण चुनाव नहीं है। ये चुनाव का नतीजा दशा और दिशा तय करेगा इस प्रदेश की कि ये देश किस प्रदेश किस दिशा में जाएगा। और लोग बड़े इंतज़ार में हैं तीन तारीख की। लोगों ने दस साल चौधरी भूपेंद्र सिंह हुड्डा जी के नेतृत्व में congress party का राज भी देखा, चाहे इस इलाके में काम की बात हो, बड़ौदा में महिला विश्वविद्यालय बनाने की बात हो, चाहे पावर हाउस बनाने की बात हो, चाहे स्टेडियम बनाने की बात हो, चाहे अन्य डेवलपमेंट की बात हो, और चाहे नौजवानों को भाई दीपेंद्र जी के नेतृत्व में रोजगार देने की बात हो, बहुत हर वर्ग खुशहाल था। जब से छः साल से भाजपा की सरकार बनी, आज आप किसानों की बात उठा लिए, तीन काले कानून ये लोग लेके आए, आज इस प्रदेश का और इस देश का किसान इतना परेशान है, मंडी में उनकी फसल पिट रही है और किसान अपनी आवाज़ उठा रहा है तो किसान को लाठियों से पीटा जा रहा है। नौजवानों की बात करें, जो प्रदेश प्रति व्यक्ति आय, प्रति व्यक्ति निवेश हर मामले में हुड्डा साहब के समय में नंबर वन प्रदेश होता था, आज वो प्रदेश बेरोजगारी और क्राइम के मामले में नंबर वन प्रदेश इन लोगों ने बना दिया। तो इस प्रदेश की जनता इंतजार में है कि कब तीन तारीख को ये चुनाव और बड़ौदा की जनता इस जन विरोधी सरकार को इनका मुंह तोड़ जवाब दे, इनको हकीकत दिखाए कि आज आप कहाँ खड़े हो।
तो सर एक और बात है, इस टाइम आप बड़ौदा में आ गए, बड़ौदा की जनता आपसे क्या आस लगाए बैठी है जो आपको वोट दे बड़ौदा वासी, क्योंकि पाँच साल या छः साल मतलब आपका विधायक था यहाँ से श्री कृष्णमूर्ति हुड्डा जी, तीन बार यहाँ से जीते। अब बड़ौदा वाले आपको क्यों वोट दे जबकि सरकार bjp की है?
देखिए, श्री कृष्ण हुड्डा जी के नेतृत्व में, हुड्डा साहब के नेतृत्व में इस एरिए में बड़े विकास कार्य हुए। और अब जो गठबंधन की सरकार है, ये जन भावनाओं के खिलाफ का गठबंधन है। jjp ने bjp के खिलाफ वोट मांगकर और उनकी गोद में जाकर बैठ गए, और ये गठबंधन सरकार हर मामले पे फेल हुई है। ये कोई आम साधारण चुनाव नहीं है। आप देखना, तीन तारीख को वोटिंग होगी, दस तारीख को गिनती होगी। दस तारीख का नतीजा bjp की यहाँ जमानत जब्त होगी और bjp सरकार की, गठबंधन सरकार की उसी दिन से उल्टी गिनती की शुरुआत होगी। ये सरकार ज़्यादा दिन नहीं चल पाएगी।
तो सर एक आखिरी सवाल हमारा, मतलब आपका कैंडिडेट कितने मार्जिन से जीतेगा? और आपने बोला अभी इसकी उल्टी गिनती शुरू हो जाएगी सरकार की, तो वो उल्टी गिनती कब तक ख़त्म हो जाएगी सरकार की, ये भी बता दो।
रिकॉर्ड तोड़ मतों से हमारा कैंडिडेट, एक party ने पहली बार, पहले भी फैसले लिए हैं, लेकिन उपचुनाव में एक आम साधारण परिवार के किसान के बेटे को, नौजवान को, एक वर्कर को टिकट देके हुड्डा साहब ने और congress party ने ये दिखाया कि आम परिवार के बच्चे भी एम एल ए बन सकते हैं। और निश्चित तौर पर ये कोई चुनाव अन्य मुद्दों पर नहीं है, ये चुनाव इस प्रदेश के किसान वर्सेज bjp, गरीब आदमी, मजदूर आदमी, छोटा व्यापारी, हर आदमी इनसे परेशान है। और आप देखना, दस दिन दस तारीख को जब नतीजा आएगा उसके बाद ये सरकार गिर जाएगी, ये ज़्यादा दिन नहीं चलेगी।
सर वो दिन तो बता दो कब तक गिर जाएगी, कोई थोड़ा बहुत टाइम तो बता दो दर्शकों को, थोड़ा जो भी कार्यकर्ता जिसका भी सुन रहा है एक बार उनको पता तो लग जाएगा हमारी सरकार या ये हमारी विरोधी सरकार उस उस दिन गिरेगी।
एक मैं वही कह रहा हूँ, एक बार आप दस तारीख तो आने दीजिए, ज़्यादा दिन नहीं टिक पाएगी, उसी दिन से उल्टी गिनती शुरू है, पक्की बात है, क्योंकि जन भावनाओं के खिलाफ बनी हुई सरकार ज़्यादा लंबी नहीं चलती।
अच्छा जी, पक्की बात है। अच्छा ठीक है, धन्यवाद सर।
Thank you.
तो ये थे जी sachin kundu जो कि congress party के युवा अध्यक्ष थे। तो भाई चैनल देखते रहो, नुए लाइक शेयर सब्सक्राइब करते रहो, नुए डूंडा ठा दो भाई कमेंटा का जो था हमारा अच्छे बूंदे जो भी हो। तो धन्यवाद दोस्तों भाई।